हेलो गाइस, अगर आपको मीठा खाने का मन करता है और उसके साथ ही आपको कुछ हेल्दी भी खाना होता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है कि क्या खाऊं। तो इसीलिए मैं लेके आ गई हूँ एक बहुत ही हेल्दी सा और टेस्टी सा एक Recipe जिसे आप महीनों भर स्टोर करके भी खा सकते हैं और ये आपके बोन्स के लिए भी बहुत फ़ायदा देता है। तो इसके लिए आपको ले लेने हैं मखाने, जो आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएंगे। तो मखाने आप लेके आइए, उसके बाद कढ़ाई में इसे अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। आपको तब तक इसे रोस्ट करना है जब तक कि इसमें से क्रंच आ जाए। तो आपको करीबन पाँच से सात मिनट तक इसे रोस्ट कर लेने हैं। उसके बाद इसे अलग से रख दीजिए। फिर कढ़ाई में डालिए घी। मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच का घी का यूज़ किया है। फिर मैंने इस पे दिया है गुड़ यानी कि जैगरी। तो इसे मैंने डाल दिया है दो कटोरी, छोटा कटोरी का, ताकि ये अच्छे से मखाने के साथ कोट हो जाए। फिर इसे अच्छे से आपको मिलाते जाना है और इसके लिए मैंने ऐड किया है थोड़ा सा पानी ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। आपको इसे तब तक पकाने हैं जब तक कि गुड़ में से हल्का सा चिपचिपा सा हो जाए। तो गैस को मीडियम फ्लेम पे रख के ही करें। उसके बाद जब ये चिपचिपा सा हो जाए, आप फिंगर की मदद से चेक कीजिए, लेकिन थोड़ा ध्यान से ताकि आपकी फिंगर जले ना। फिर इसमें मैंने ऐड किया है बेकिंग सोडा और उसे डाल के आपको अच्छे से मिलाने हैं और गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे डाल देना है। फिर भुने हुए मखाने को मैंने इस पे डाल दिया और अच्छे से इसे कोट कर लीजिए। फिर इसमें डालिए भुने हुए तिल ताकि इसका टेस्ट भी और ज़्यादा अच्छा है और ये हेल्दी भी है। तो इसे डाल के आप और थोड़ा देर के लिए इसे मिला लीजिए। फिर ठंडा करके कोई भी एयर टाइट कंटेनर में डाल दीजिए और इन्जॉय कीजिए आपका munching time. Subscribe for more और वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा।